हलो डिवाइन सोल्स, वेलकम बैक टू मैं चानल मैं हूँ अधिती भारती, आप लोगो की टेरो रेडर और आज मैं यहाँ पर सड़नली मुझे इंट्यूटिव लवल पर फील हुआ कुछ रेडिंग करनी है क्योंकि मॉर्निंग से मैं सारे रेडिंग करे थी क्योंकि मॉर्निंग मैं सब रेडिंग कर लेती हूँ आपके partner की current feelings मैंने चेकी है उसके बाद angel guidance आप लोगों के लिए पी की है उसके बाद मैंने आप लोगों की एनरजी चेकी है सारे जो रेडिंग मैंने की है आज के लिए, आज पूरे दिन के लिए सब में बहुत powerful messages आए है बहुत loving energy निकल कर आए है suddenly मैंने date चेक किया तो देखा कि आज 21st December है मतलब 2-1-1-2 तो मुझे ऐसा फिल हुआ कि आज date बहुत special है और उसी वज़े से कहिना कर मुझे लग रहा है को special भी होने वाला है और तब ही इतने ज़ादा powerful messages निकल कर आ रहे है आप लोग के लिए energy इतने ज़ादा loving है इतने ज़ादा heavy भी है कुछ लोग के लिए heavy energy है तो मैं वही चिक करने वाली हूँ suddenly मुझे feel हुआ कि इस topic पर reading करनी है intuition मेरा कह रहा है ऐसा ही कि कुछ होने वाला है आप लोग के life में तो देखते हैं collective level पर क्या changes आ रही है specially जो लोग कोई spiritual path follow करे हैं उनके life में कुछ massive changes आ रही है क्योंकि यहाँ पर 2112 mirror numbers है यहाँ पर और साथ में इसको हम to influence के लिए बहुत ज़ादा special number कह सकते है 2 represent करती है moon को moon का number है number two emotions को दर्शा आती है और number one होती है masculine number sun को represent करती है तो 2112 यह number divine feminine and masculine के लिए होते हैं बहुत powerful होते हैं specially tune film journey में जो लोग होते हैं अगर यह number दिखे 2112 या फिर 1221 यह mirror numbers बहुत special message को carry करता है तो आजका date बहुत साथ special है तो मैं चिक करना चाहूंगी what changes are coming next क्या changes आप लोग के life में आ रही है क्या changes आप लोग के life में आ रही है आज के दिन में जो मेरी intuition कह रही है divine मुझे guide करे क्या सच में कुछ changes आ रही है thank you five of wands ease of wands king of cups four of wands आप लोग समझ पा रहे होंगे cards को देखकर the sun और दिखते हैं और क्या changes आ रही है seven of pentacles बहुत सारी cards wait a minute page of wands है यहां से the emperor the head of end वाव आज masculine energy बहुत strongly निकल कर आए है यहां पर इस reading में बहुत strongly masculine energy है देखिए यहां पर the sun card भी masculine energy को दरशारी है यहां पर emperor के energy भी masculine energy को दरशारी है और यहां पर hair of end के भी energy है यह भी marriage card है guys और देखिए four of wands भी यह दूनों ही marriage card strongly निकल कर आए है अगर आप में से कुछ लोग अपनी tune flame के साथ अपनी high level of soulmate के साथ marriage को manifest करे है तो यहां पर marriage की chances strongly है बहुत strongly marriage के chances है देखिए एक ही card यहां पर conflict के निकल कराया है तो इतने दिनों तक जो conflict था वो यहां पर खतम होगी और एक new phase में आप लोग enter करने वाले हो आज का date बहुत special है इस बार की new moon भी बहुत special होगी sorry guys for the noise late हो चुकिए बहुत साथा reading करते हुए बहुत साथा noise हो रही है मुझे पता है तो आप लोग energy में focus करने की कोशिश कीजिए ignore कीजिए जितना साथा noise हो रही है उसको यहां पर जो conflict था इतने दिनों से आप लोग के life में यह खतम होने वाली है king of cups के energy है guys यहां पर भी king के energy है masculine energy है तो masculine के ऊपर heavy यहां पर energy होने वाली है masculine लोग transform होने वाली है आज का date बहुत साथा special है तो यह emotional होंगे यह feel कर पाएंगे love को इनको ऐसा feel होगा कि आप ही तो होना इनके जन्मों जन्मों के साथ ही आप ही हो इनके divine love आप ही हो इनके design partner आपके साथ ही इनको future में आगे बढ़नी है तो यह क्यों delay कर रहे है क्यों आपको waiting में रख रहे है इनको ऐसा कुछ realization हो सकती है यह feel कर सकते है कि आप इनके design partner हो इनके दिल में जो भी love है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है यह feel कर सकते है यह find कर सकते है खुद को कि यह divine masculine है यह powerful energy में है आप कोई male भी हो सकते हो जो इस reading को follow करते है क्योंकि आप पहले love में हो क्योंकि आप spiritual पहले हो आप advocate पहले हो रहे हो तो हो सकता है आपके partner वो runner energy में रहते हो वो आपके divine counterpart है और वो masculine energy में है ऐसा भी हो सकता है यह energy की बात है तो जो लोग masculine energy को carry करे रहे हैं उनके life में कुछ major होने वाला है divine timing बहुत से लोग के life में आ चुकी है यहाँ पर भी marriage के energy मुझे दिख रही है बहुत सादा strongly marriage के chances मुझे दिख रही है guys आप लोग के life में होने वाली है आगे यह commitment आपको मिलने वाला है देखिए four of wands के energy है यह भी twin flame connection को हम लोग इसको twin flame के connection के लिए card मानते है और यह traditional way में marriage, family अगर issues create हो रहे थे तो वो मान सकती है four number यहाँ पर बहुत strongly मुझे लग रहा है important है number four भी हो सकता है number one भी आप लोग के लिए important है तो कुछ major transformation होने वाली है एक fresh beginning होगी love life में आपके partner अपना love express करेंगे marriage commitment मिल सकते है या कुछ ना कुछ ऐसा assurance आपको देख सकते है कि आप थोड़ा और patience बनाओ wait करो यह आपके साथी future family को देख रहा है आपके साथी new beginning करनी है fresh beginning करनी है new beginning के दो card है marriage के दो card है divine masculine यहाँ पर transform हो रहे है बहुत powerful messages है कुछ major transformation होने वाले है कुछ new beginning यहाँ पर होने के chances है आपके partner love offer लेकर आ रहे है आपके life में return आ रहे है चलिए मैं और एक डिक से दिखना चाहूँगी क्या कुछ changes आने वाली है मेरे viewers के life में क्या changes आने वाले है commitment यह मिलने वाला है यह fresh beginning यह offer आपको receive होगी आपके partner के तरफ से divine से यह blessings के रूप में आ रहे है divine खुद यह blessings आप लोग को देंगे और अगर financial life के कुछ problem है वो भी आपर solve हो जाएगी आप लोग के life में yes, reconciliation के chances है आपके partner return आ रहे है आपके life में आपके partner return आ रहे है आपके life में देखिए sun के energy again यहाँ पर आ रहे है थी cups की भी energy है यहाँ पर king of cups के चलिए क्या changes आ रहे है again five of wands के energy है तो conflict जो भी है न गाईज खतम हो जाएगी आप लोग के life में से don't worry oh my god एक ही reading में तीनो asses के card निकल कर आना mind wow amazing powerful energy है गाईज मैंने कहा ना मेरा intuition ऐसा suddenly कहा कि कुछ changes आ रहे है गाईज आप लोग के life में four time यहांपर one की energy है गाईज देख लो four time one yes यह जो आज का debt है यह जो आज का energy है यह twin flames पर major effect डालने वाली है twin flames की life में कुछ powerful shift होने वाले है और fresh beginning के यहांपर chances है आपके partner बहुत साथा passionate है आपको लेकर बहुत जल्द आएंगे अपना love express करेंगे commitment दे सकते है कितना साथा passionate है यह express कर सकते है आपसे और आप दुनों के बीच में अगर conflict हुए थे तो आपके partner sort out करने आ रहे है यह आपके बीना रह नहीं सकते है आपसे दूर यह रह नहीं सकते है हो सकते हैं आपके partner नहीं कुछ ऐसे कुछ किये थे जिस वज़े से आप दुनों में fighting arguments हो गए थे आप दुनों में separation आई थी लेकिन अभी time आ चुकी है यह separation खतम होगी और गाईस अगर आप लोग को spiritual path को follow करे हो spiritual connection में हो तो yes आप दुनों की destiny एक दुसरे से जुड़ी हुई है आप दुनों एक दुसरे के साथ ही grow करेंगे success आप दुनों को साथ में ही मिलेगी एक दुसरे से अलग होकर आप लोग life में आगे नहीं बरपाओगे यह आपके partner को समझ में आएगे चलिए और एक डिक से मैं दिखना चाहूंगी क्या changes आ रही है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है बहुत positive feeling हो रही है suddenly मुझे ऐसा feel हुआ कि कुछ होने वाला है आज इतने ज़्यादा positive energy है सारे rating में divine feminine के energy है union की time है guys union होने वाली है आप लोगों की again ace of pentagus same card है यहाँ पर thank you universe thank you I hope कि आप सभी के साथ यह energy resonate करे आप सभी के life में powerful changes आए आपके partner move on करेंगे यहाँ पर ऐसा लग रहा है move on करेंगे कुछ situation से इनको intuitive level पर feel हो रही है कुछ ना कुछ इनको intuitive level पर feel हो रही है कि कुछ change करना है इनको अपने life में changes लेकर आनी है अभी और इनको अपने divine feminine समझ में आ चुकी है कि आप हो और यह आपकी तरफ आगे बढ़े है यह अपने divine feminine के तरफ आगे बढ़े है yes third party release karma release यहां पर होने वाली है और आप दोनों की life में changes आने वाली है कार्मिक situation खतम होगी और आप दोनों साथ में आगे बढ़ेने वाले हो yes third party जो भी situation है आपके partner move on करने वाले है devil energy से move on करने वाले है और self और self आपके लिए आपके तरफ आगे बढ़ेंगे ओके चलिए और देख लेते हैं और क्या changes आड़ी है आप लोग की love life में क्या changes आड़ी है thank you universe आज की energy बहुत powerful है guys जरूर से इस reading को claim कीजिएगा the silver waterfall ओके इतने दिनों तक अगर stuck थी situation emotions आप लोग hold कर रहे थे लेकिन अभी और यहाँ पर आप दोनों ही hold नहीं करेंगे एक दुस्टर के सरफ तरफ अपने emotions को express करेंगे जो भी करेंगे अभी आप लोग एक दुस्टर के साथ करेंगे साथ में grow करने वाले हो एक दूसरे के तरफ feelings को express करेंगे आपके partner से भी वो fear हड़ जाएगी आपके दिल से भी वो fear हड़ जाएगी worthiness आपके partner feel कर पा रहे हैं कि इनकी जो divine feminine है इनके लिए बहुत worthy है और इनको अभी commitment दे देनी चाहिए उनको वाव powerful message है guys आपके partner बहुत जल्द आ रहे है ये समझ चुके है कि आप कितने जादा valuable हो इनके लिए आपसे दूर इनका क्या हाल हो सकती है इनका समझ में आ चुके है और ये बहुत जल्द आएंगे आपके life में ये खुद mature हो रहे है ये खुद समझ पा रहे है कि divine आप दुनों की पीछे है आप दुनों की connection को protect करे है ये भाग कर क्या करेंगे ये भाग नहीं सकते है आपसे spiritual connection है आप दुनों में बहुत जल्द ये divine masculine आपकी life में आएंगे इस connection के लिए ये manifest भी करना start करे है और साथ में इस connection के लिए आपके partner hard work भी करे है जितना करे है आपके लिए करे है जो भी hard work है आपके लिए करे है खुद को heal करे है और guys यहाँ पर ये दोनों card मुझे यही बता रहे है कि आप दोनों में spiritual connection है और ये twin flame connection भी हो सकती है और ये आप लोगों में कोई और divine connection भी हो सकती है higher level up soulmates भी हो सकती हो और next यहाँ पर आज के बाद से start हो रही है आप लोग के life में powerful changes आना definitely यहाँ पर shift होगी आप लोग की energies में change होगी आपके partner divine masculine में convert होने वाले है ये card यहाँ से भी निकल कर आये थे आपके partner divine masculine में convert होने वाले है ये समझ चुके है कि आप इनके divine feminine हो और इस connection को divine खुद protect कर रहे है ये और delay नहीं करेंगे जल से जल आएंगे आपके life में और आपको ये loving सा commitment देने वाले है marriage commitment देने वाले है और जितने सारे aces के card है सब मिला कर मैं कह रही हूँ आप लोग को stability offer करेंगे आपको आपके partner fresh beginning करेंगे आपके partner आपके साथ बहुत ही powerful energy है आज तो जरूर से इस reading को claim कीजिएगा और हो सके तो manifest कीजिए जितना हो सकता है अपने partner को और अपने life में grow करते जाए ऐसा भी नहीं है कि आप waiting energy में चले जाओ इस reading को देखने के बाद ऐसा नहीं करनी है आपको एक time पर दिन में जरूर आपको manifest करनी है divine के साथ connected रही है divine खुद आपको आपके destination तक पहुँचा देगी जरूर से divine को thank you कहिएगा इतने जादा powerful message सबसे पहले तो मुझे feel हुआ यह मैं बहुत thankful हूँ कि यह message मैं आप लोगों तक पहुँचा पाई हूँ तो claim जरूर कीजिएगा thank you जरूर कहिए divine को powerful कुछ shift होने वाले हैं आप लोगों के life में तो यही है guys reading अगर आपको भी feel हो रही है आज के दिन में बहुत साथ positive energy या कुछ changes आपको feel हो रही है तो मुझे comment section में जरूर से बताईगा मुझे पता है कि आज भी ऐसा ही होगा क्योंकि 12-12 portal में भी ऐसा ही था मैंने पूरे दिन में ही बहुत से चीज़े experience की है तो जब भी आप इस reading को देखेंगे मुझे बताना अगर आज के पूरे दिन में कुछ आप experience करते हो कुछ special अगर आपको science मिलते हैं तो मुझे बताना तो अगर ये reading आगे चलकर आपके साथ resonate करती है तो मुझे comment section में जरूर से बताईगा वीडियो को लाइक कीज़ेगा चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा थैंक्स पर वाचिंग